वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो सेशन में। और सभी को जानकारी है कि आप कौन से प्लेलिस्ट में ये वीडियो देख रहे हैं, है ना। तो जितने भी टेन प्लस टू वाले बच्चे हैं और जो भी उनके गार्जियन हैं, उनके सीनियर हैं, सभी को मेरा पहले तो बहुत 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 स्वागत। और उसके बाद मैं कहूँगा कि आपका जो ये सेशन है उन सभी बच्चों को ज़रूर शेयर कर दीजिए जो टेन प्लस टू का एग्जामिनेशन 2025 में देने जा रहे हैं, क्योंकि उन सभी के जितने भी ग्रामर के टॉपिक्स हैं सब का एक सिंथेटिक वीडियो और एक शॉर्ट सॉल्यूशन वीडियो मैंने आप लोगों के बीच लाने का फैसला किया था। और उसी सीरीज का ये वीडियो है जिसमें हम आज verb के सारे स्पेशल कॉन्सेप्ट और उनके सभी क्वेश्चंस को देखेंगे। मात्र ये पाँच से दस बारह मिनट का वीडियो है, तो जो भी ये वीडियो सेशन देख रहे हैं एक बार पूरा वीडियो देख के जाएंगे और उनको टोटल के टोटल क्वेश्चन के साथ कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे। तो चलिए स्टूडेंट, आप सभी को हम लेके चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन के पास में, जो आप लोगों के लिए मैंने तैयार किया है। आपके जितने भी क्वेश्चन अब तक प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आए हैं उन सभी का एक सिस्टम तरीका सेट करके कॉन्सेप्ट भी है इसके अंदर और क्वेश्चन भी है इनके अंदर, सॉल्यूशन भी देखेंगे आप हमारे साथ में। तो चलिए अब देर नहीं करते हैं और क्वेश्चन नंबर आपके पास में पहला ये लेके आते हैं। आपको अगर सरप्राइज हो रहा है कि ये क्वेश्चन नंबर 62 कहाँ से आ गया, 61 किधर है, तो आपको मैं बता दूं कि हम लोगों ने एक सिस्टम बनाया है जिसके अंदर क्या कर रहा हूं मैं कि पहला मैंने वीडियो टेंस पढ़ाया था, उसमें एक से पैंतालीस तक मैंने पढ़ाया। दूसरा मैंने ऑक्सिलरी verb का स्पेशल वीडियो बनाया है जिसमें छियालीस से लेकर इकसठ तक के क्वेश्चन है, और ये verb का सेशन है जिसमें हम बासठ से लेकर के आपको लगभग सेवेंटी वन तक लेके जाएंगे। यानी कि इस वीडियो सेशन में आप सिर्फ verb से रिलेटेड क्वेश्चन ही देखेंगे, बाकी के वीडियो अगर आपको देखने हैं तो आप टेंस और ऑक्सिलरी verb का प्लेलिस्ट में जा करके वीडियो देख सकते हैं। चलिए आज का क्वेश्चन का देखते हैं कॉन्सेप्ट क्या कहता है। देखिए कॉन्सेप्ट कहता है कि हमारे पास में verb को यूज करने के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट का मतलब है कि कुछ verb अपने पहले v1 लेते हैं, तो कुछ verb अपने बाद v4 लेते हैं और कुछ verb फिर से अपने बाद v4 लेते हैं। तो ये कौन-कौन से verb हैं, है ना। तो देखिए पहला जो कॉन्सेप्ट अगर आप इसको मानते हैं तो मैं मैंने बताना चाहा कि जितने भी कॉजेटिव verb हैं, पॉजिटिव verb का मतलब समझ लो ऐसे verb ना जो आपको मजबूर करते हैं। मजबूर का मतलब किसी काम को करने के पीछे का कारण बनते हैं। उसने मुझे हंसाया, उसने मुझे गुदगुदाया, तो ये सब जो बात आप करते हो ये सब बातों में कोई तो था जो आपको गुदगुदाने के बाद हंसने पर मजबूर किया। तो ऐसे ही verb को कहते हैं पॉजिटिव verb। ज़्यादा है नहीं, रामायण में चार भाई थे, यहाँ भी चार भाई हैं। तो पॉजिटिव verb का मतलब है सबसे ज़्यादा यूज होता है लेट आपके एग्जामिनेशन में, जो सुपर हिट है पॉजिटिव verb। दूसरा है मेड आपके पास में। बेड और हेड से क्वेश्चन काफ़ी कम पूछे जाते हैं, इसलिए आप इसको थोड़े समय के लिए साइड कर सकते हैं। मेरी बात समझ में आई? लेट और मेड को साइड नहीं करना है, बेड और हेड को आप साइड कर सकते हैं। तो मैंने क्या लिखा कि पॉजिटिव verb के बाद हमेशा हमको क्वेश्चन पूछता है v1 से। मतलब अगर कोई पॉजिटिव verb है तो उनके बाद हमको v1 चाहिए। इस कॉन्सेप्ट को दोबारा से समझते हैं इस तरह से कि अगर क्वेश्चन में लेट और मेड हमको मेन verb के तौर पे मिलेगा तो इसके बाद हमको एक ऑब्जेक्ट मिलेगा और उसके बाद हमको हमेशा यहाँ पर जरूरत पड़ेगा किसका, भी।
और यही v1 हमको ऑप्शन से उठा करके चिपका देना है, आपका काम बन जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए हम देर नहीं करते हैं और क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को यहाँ पे बताते हैं। देखिए they made हर, तो क्वेश्चन का जो verb है वो कौन है, मेड है। और मेड के बाद आपने क्या चेक किया, ऑब्जेक्ट। और ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पे मैंने क्या बोला था, v1 लाने के लिए। अब v1 option में ढूंढिएगा तो ऑप्शन एक के अलावा कोई दिखेगा, ये तो टू v1 है, ये v4 है, ये v3। इसका मतलब है कि क्वेश्चन में हमको सिर्फ चाहिए था v1, तो ये ऑप्शन होगा नहीं, ये v4 है और ये v3 है। सारे ऑप्शन आपके पास हो जाएंगे गलत, यानी क्वेश्चन का सही आंसर अगर हमसे पूछा जाएगा तो हम बता पाएंगे कि क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, एक। पहला क्वेश्चन आपका पॉजिटिव verb का था। एकदम सिंपल तरीके से, कुछ भी प्रेशर नहीं लेना है। अगर आपने कभी इंग्लिश ज़्यादा नहीं भी पढ़ा होता है ना, तो भी ये वीडियो आपको समझ में आता है। इस तरह से सिंथेटिकली तैयार किया गया है। क्वेश्चन है आरती मेड मी, क्वेश्चन का भाव फिर से अगेन पॉजिटिव verb मेरे को दिख रहा है कौन, मेड, और उसके बाद ऑब्जेक्ट दिख रहा है, यानी फिर से अगेन हमको यहाँ जरूरत है v1 का। अब हम v1 check, check करने के लिए निकलते हैं तो मुझे ऑप्शन सी में टेक ऑफ दिखाई पड़ता है, जो भी, यानी आंसर आपके पास हो जाएगा सी नंबर टेक ऑफ। हिंदी भी नहीं करना है, पूरे क्वेश्चन का हिंदी भी नहीं करना है, ये होता है कॉन्सेप्ट का फायदा। क्लियर? तो चलिए हम क्वेश्चन में अगला क्वेश्चन आप लोगों के बीच में लेके आते हैं और क्वेश्चन नंबर 64 की बात करते हैं। देखिए वुड you mind है, मैंने आप लोगों को दूसरा कॉन्सेप्ट सिखाना है। अब क्या है दूसरा कॉन्सेप्ट? अगर कभी क्वेश्चन में हैबिट verb हो, मैंने नाम भी दिया है causative verb, habit verb, phrasal verb, नाम भी दिया है ताकि बच्चों को थोड़ा सा एक आइडिया मिले और वो कंफ्यूज ना हो। मैंने क्या लिखा, हैबिट verb. अगर हम हैबिट verb की बात करते हैं तो कौन-कौन से तीन चार भाई बहन यहाँ पे दिखाई पड़ेंगे, जैसे लेट मेड बेड आपका था ना सर, उसी तरह से है ना कुछ यहाँ है। तो आपके एग्जामिनर को बहुत पसंद है कौन, लाइक, बहुत पसंद है माइंड, बहुत पसंद है प्रीफर और बहुत पसंद है एंजॉय। है तो और भी इनके लिस्ट में, लेकिन ये चार ही याद करते हैं क्योंकि मेरा काम इन्हीं चार पर बनने वाला है। तो पहले हम टेन प्लस टू तो कर लें, जनरल कंपटीशन की तैयारी बाद में कर लेना, एनडीएस सीडीएस को हम लोग निकालने के लिए जब जाएंगे तो उसके लिए स्पेशल इंग्लिश मेरा पढ़ लेना ना, इंग्लिश उसमें हम बता देंगे ढेर सारा। फिलहाल अभी फोकस एग्जाम पे करना है, तो लाइक माइंड प्रीफर एंजॉय की बात करते हैं। इनके बाद हमेशा verb का कौन सा फॉर्म यूज करना है, v4। अब सब जरा सा समझ लो कि v4 क्यों यूज करना है। अगर मैं सिंग यूज करूं कि मैं सिंग पसंद करता हूं, कहोगे क्या बोल रहे हो सर, मेरे को नहीं पढ़ले पड़ रहा। आप सुनो, मैं सिंगिंग पसंद करता हूँ, कहोगे ओ सर गाने वाला, तो भाई आपको सिंग क्यों नहीं पसंद आया, सिंगिंग क्यों अच्छा लगा? क्योंकि आज गाना कल गाना हमेशा गाना पसंद करोगे आप। अगर आप प्लेइंग क्रिकेट पसंद करते हो तो आज नो सर, आज भी और कल भी, है ना। तो क्वेश्चन का जो टोन है वो हैबिट में कंटिन्यूटी सेंस में लेके चला जाता है चीज़ों को कि मैं स्मोकिंग नहीं पसंद करता हूँ, मैं सिंगिंग पसंद करता हूँ, मैं वॉकिंग पसंद करता हूँ, मैं स्विमिंग पसंद करता हूँ। इसका क्या मतलब है? ये सब जेरंड फॉर्म यानी we four form होंगे जो किसी की आदत में शामिल होंगे और इसीलिए आदत बताने वाले verb अपने बाद we four लेंगे। तो जब भी क्वेश्चन में लाइक माइंड प्रीफर एंजॉय आएगा उनके बाद we four लेके जाना है। अब चलते हैं क्वेश्चन के अंदर, क्या लिख रहा है? वुड you mind, क्या आप बुरा मानेंगे टू my house please. ओ लगता है आप किसी को अपने घर बुला रहे हो। क्वेश्चन में माइंड जो है वो क्या कहता है कि हमको तो we four चाहिए। अब we four देखोगे तो आंसर आपके पास हो गया चार नंबर। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कॉन्सेप्ट पे थोड़ा काम कर लो, आपको हिंदी नहीं करना पड़ेगा, यही तो कॉन्सेप्ट की खासियत है। चलिए क्वेश्चन में अगला क्वेश्चन देखते हैं। माइंड प्लस we four तो हो गया। अरे यार फिर से माइंड से क्वेश्चन पूछ दिया। यही तो खासियत है कि बोर्ड एग्जामिनेशन में आपके जो टीचर हैं उनको कुछ कॉन्सेप्ट एकदम फोकस करने हैं और उन्होंने एक तरह से क्वेश्चन आउट कर रखा होता है कि देख ले भाई तेरे पास अगर ये कॉन्सेप्ट है तो क्वेश्चन आउट है, तेरे को पता है कि हम क्या पूछ रहे हैं, ऑप्शन तलाशना है तो ऑप्शन तलाश ले we four वाला। तो क्वेश्चन में हम जैसे ही माइंड देखते हैं क्वेश्चन का verb we four आएगा, क्योंकि आपने बोला था कि जब भी ये क्वेश्चन में माइंड बढ़ाएगा तो क्वेश्चन का verb we four जाएगा, आंसर आपके पास सेटिंग होगा यानी कि सी होगा। काम हो गया पूरा, काम हो गया पूरा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है? ओ हो हो हो, अब जरा सोचना है ये क्या है भाई, ये कौन सी बला है। क्वेश्चन में ही के बाद बेंट तो मैंने सुना था, लेकिन बेंट के बाद ऑन बड़ा अजीब बात है। अब इसी को कहते हैं मेरे भाई phrasal verb. Phrasal verb की कहानी बहुत है सिंपल सुनानी, करना कुछ नहीं है, verb के साथ प्रीपोजिशन लाना है, phrasal verb बनाना है। यानी कि अगर कोई verb प्रीपोजिशन को चिपका लेता है अपने साथ में, यानी ये दोनों हाथ अलग हैं, ये verb है और ये रहा आपके पास में प्रीपोजिशन। अब ये जब दोनों चिपक जाएगा तो ये होगा नया निर्माण और ये कहलाएगा फ्रेजल। क्लियर? तो अगर कभी क्वेश्चन में phrasal verb यानी preposition plus verb, verb plus preposition, verb plus preposition, verb plus preposition, इस तरह का कॉम्बिनेशन जुड़ा हुआ दिखाई पड़ेगा, वो सबको phrasal verb कहना है। और इनके बाद अगेन आपको क्या लगाना है, तो आपको अगेन we four लगाना है। क्या लगाना है? We four लगाना है। यानी बेंट ऑन के बाद we four, good at के बाद we four, interested in के बाद we four, non के साथ टू है तो उसके बाद we four, इस तरह के कॉम्बिनेशन आपको लेके जाना है। तो देखो सर, ही बेंट ऑन के बाद क्या चाहिए? We four, और we four का मतलब आंसर क्या? अगर थोड़ा सा समय कॉन्सेप्ट को दे दिया, समझ जाओ कि लाइफ में इंग्लिश आसान कर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपके पास में 67 नंबर, देखिए स्क्रीन पर क्या है। Is bad for health. अब मैंने पूछा क्या बुरा है हेल्थ के लिए, एक दिन स्मोकिंग कर रहा कि रोज रोज? अब कहोगे नहीं सर रोज रोज। तो रोज रोज का मतलब है कि कोई काम कैसे होगा, कंटिन्यू होगा। यानी ये 2021 के एनुअल एग्जामिनेशन में जब पूछा गया तो उसने कहाँ से क्वेश्चन पूछ दिया, हैबिट से। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही चर्चा किया था कि आदत का मतलब क्या, कंटिन्यू काम करना, तो कंटिन्यू का मतलब we four. तो क्वेश्चन में जब कभी किसी verb को सब्जेक्ट बनाना चाहता हो तो हमेशा किसके पास जाएंगे, we. Concept भी मैंने आपको लिख दिया है कि सिंगुलर सब्जेक्ट के रूप में we four को सेंटेंस के शुरू में रख सकते। कभी भी अगर किसी verb को कान पकड़ करके ला रहे हो, चल तू इधर आ, ठीक है, कान पकड़ के खींच रहे हो कि सर तू इधर आओ सब्जेक्ट बनो, तो भैया वो कहेगा ठीक है मेरे को we four बना दो, हो गया काम। जब क्वेश्चन में we four बना दोगे किसी verb को तो वो आपका काम करेगा क्या चीज़ का, सिंगुलर सब्जेक्ट। अब जब सब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट का भी काम कर सकता है मेरे भाई, घबराने का नहीं। क्वेश्चन में smoking is injurious to health तो आपने सुना भी था मेरे भाई, क्वेश्चन का आंसर आपका चार था। नेक्स्ट में है the mother sat in corner her son take his baby steps. ओहो, लगता है ना कि कोई नई नई मम्मी बनी है और वो कहीं पर बैठ करके अपने बच्चे को कदम बढ़ाते हुए देख रही हैं। आपको नहीं लग रहा है कि वो एंजॉय कर रही हैं? क्या बच्चा कदम एक बार बढ़ाएगा कि कंटिन्यू बढ़ाएगा? फिर से जवाब आएगा नहीं सर कंटिन्यू। तो क्वेश्चन में दो सेंस है कि एक मम्मी जो है बैठी है किसी कोने में और अपने बच्चे को कदम बढ़ाते देख रही है। तो कदम बढ़ाते का मतलब हो रहा है कि क्वेश्चन में कदम बढ़ा रही है वो बच्चा या बच्ची जो भी है आपके पास में है वो कंटिन्यू, यानी we four होगा। और वही क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, वॉचिंग। जब वो कदम बढ़ाते देख रही है, देख रही है का मतलब क्या, कंटिन्यू देख रही है उसको कदम बढ़ाते। अब कंटिन्यू देख रही है कदम बढ़ाते तो I N G चाहिए ही चाहिए था, नो डाउट आंसर हो गया वाचिंग। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, you not go to attend the meeting. देखो भैया सिंपल है, नीड not का यूज मनाही के सेंस में करते हैं। अगर किसी को मैंने कहा देख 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 तू जब भी आता है पार्टी बिगाड़ देता है, तो पार्टी में नहीं आएगा, तेरे को पार्टी में आने की जरूरत नहीं है। अब भैया ये तो वही बात हुआ ना, नाना पाटेकर का सब, ना ना, ना तो तेरे को पार्टी में आने की जरूरत नहीं है, तो आता है पार्टी बिगाड़ देता है। इसका मतलब है कि क्वेश्चन में मनाही है, तो जब भी क्वेश्चन में मनाही की बात हो तो क्वेश्चन में नीड not की बात हो तो जो जाएगा वो सही आंसर जाएगा नीड not. क्या है देख लो भाई फिर से, you not to go to attend the meeting, तेरे को मीटिंग अटेंड करने का जरूरत नहीं है, यानी मनाही है, मनाही के सेंस में नीड not. आ जाओ, please be quiet I have homework. देखो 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 देखो, बातचीत के दौरान जारी घटना को बताने के लिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस आएगा। जैसे मैंने कहा अरे अरे थोड़ा सा शांत रहिए, शांत रहिए, थोड़ा सा न्यूज़ सुन रहे हैं, थोड़ा सा शांत रहिए, हम कुछ सोच रहे हैं, थोड़ा सा शांत रहिए, हम सो रहे हैं। इसका मतलब क्या है, बातचीत हो रही है कहीं पे और उस दौरान आप जो कुछ भी काम करोगे वो भी तो जारी बात होगा। मैं कुछ कह रहा हूँ सुन लो, मैं सो रहा हूँ रुक जाओ, मैं खा रहा हूँ थोड़ा रुक जाओ। यानी कि सेंस है कि क्वेश्चन में कह रहा था कि कृपया शांत रहिए ना, मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं जो भी कर रहा हूँ वो कंटिन्यू एक्शन है, यानी कि आंसर हो जाएगा I am के साथ में।
हो गया। दूसरा तरीका मेरे भाई मैंने क्या सिखाया था, क्वेश्चन में आई है, जी हाँ सर, तो आई के बाद इज लगेगा नहीं, आई के साथ आर लगेगा नहीं, बिल के साथ वी फोर लगता है बिना बी का नहीं। तो अगर ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है तो काहे का लगाए कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट को कर देना साइड। अगर क्वेश्चन में दम नहीं है तो कॉन्सेप्ट के पीछे भागने का जरूरत भी नहीं है। आई बात समझ में? चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन आपके पास में, रीता टू द रेडियो। मैंने क्या बोला, रीता जो है वो रेडियो को क्या कर रही है, तो बातचीत हो रही है और उसी दौरान आपने बताया कि रीता जो है वो रेडियो सुन रही थी, यानी कि हम कुछ कर रहे थे, रीता कुछ कर रही थी, यानी मेरे बातचीत के दौरान कोई काम जारी था। तो जब कोई बातचीत के दौरान काम जारी है तो उसका मतलब है कि यहाँ पे वी फोर होगा, वी फोर यहाँ भी है, लेकिन रीता के बाद है सो ठीक था, बिना बिन के वी फोर होगा नहीं। रीता कब से एम लेने लगी, रीता के बाद है तो ठीक है, लेकिन लिसनिंग कैसे होगा बिना भी के, आंसर बच गया कौन, एक। यानी यहाँ भी ऑप्शन एलिमिनेशन लग गया, क्वेश्चन बन गया, काम खत्म हो गया। चलो एक क्वेश्चन और है आपके पास में, यू द पियानो. अब बताओ यू के अनुसार एम गलत, यू के अनुसार इज गलत, यू के अनुसार बाज गलत, क्वेश्चन में दम नहीं, कॉन्सेप्ट की चर्चा नहीं, मैंने सिखाया है, एकदम सीखो, देख लो 2020 एनुअल एग्जामिनेशन में पूछा था, कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है आपसे, आपको खुद देख करके खुशी होनी चाहिए। यही था मात्र अभाव का स्पेशल क्वेश्चन जो अब तक एग्जाम में पूछा गया है। इससे ज़्यादा की जानकारी टेन प्लस टू के बाद करेंगे, फिलहाल टेन प्लस टू निकाल के आओ, बढ़िया नंबर लेके आओ। ग्रामर में कहीं कंफ्यूजन हो मेरे को कॉल करो, मैं दूर करूंगा, आप लोगों के लिए मैं बैठा हूं यहाँ पे। और अगर कोई कंफ्यूजन नहीं है तब तो भाई पढ़ते रहो आराम से, ठीक है। चौहत्तर इक्यासी बिरासी छियासी छियासी एकदम बाहर से कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, जो करना है कर लो, हम कभी परेशान नहीं होने वाले हैं। हाँ फ़ोन ना उठाएं तो कॉल बैक कर लेंगे, बात हो जाएगी आपसे। चलिए तो अगला वीडियो सेशन क्या होने वाला है पता होगा, वॉइस का वीडियो आने वाला है। आप लोग इसके बाद वॉइस वाला वीडियो देखेंगे इत्मीनान से, उसके सारे रूल्स वगैरह समझ लेंगे। और अगर आपको लगता है कि हमको इनके पीडीएफ्स भी चाहिए थे तो आप ना मेरे को टेलीग्राम पर जा कर के फॉलो कर लेना, आपको वहाँ पे मेरा ग्रुप मिल जाएगा, वहाँ पे टेन प्लस टू के नाम से कुछ वीडियो होंगे और कुछ पीडीएफ होंगे, आप उन्हें बना सकते हो। और आपका टेलीग्राम है AVI SIR के, ठीक है, AVI SIR के नोट, तो आराम से जाओ वहाँ पे और टेलीग्राम को सब्सक्राइब करके रख लो, आगे बहुत ही काम आने वाला है और विशेष बातें हम लोग करते रहेंगे। फिलहाल वीडियो में इतना ही, अगला वीडियो वॉइस का आने वाला है, जरूर देख लेना।